Good morning dear students, polytechnic libre learning में आप सभी का स्वागत है। तो बच्चों, आज हम बात करने जा रहे हैं Production Technology यानी कि उत्पादन प्रौद्योगिकी, जो विषय है Mechanical Engineering फिफ्थ सेमेस्टर का, उसका जो प्रीवियस ईयर का पेपर है, ये मार्च 2022 में जो विषम सेमेस्टर की परीक्षाएं हुई थी उसका पेपर है जो हम आज डिस्कस करने जा रहे हैं। तो बच्चों, बाकी चीज़ें आप जानते हैं, ये आपका जो समय होता है वो ढाई घंटे का होता है, कोड ये है तेईस बाईस, और अधिकतम जो अंक होते हैं वो पचास हो, होते हैं, यानी पचास नंबर का पेपर होता है। नोट्स लिखे होते हैं एक दो तीन करके सभी प्रश्न करने हैं आपको। Attempt any two parts of each question, यानी कि प्रत्येक प्रश्न में पांच प्रश्न है, प्रत्येक प्रश्न में तीन पार्ट दिए हैं एबीसी, उनमें से कोई एबीसी में से आपको दो पार्ट सॉल्व करने हैं। एक पार्ट पांच नंबर का है, दो हुए दस नंबर के, यानी एक प्रश्न दस नंबर का, पांच प्रश्न हो गए आपके पचास नंबर के। तो इस तरह से बच्चों क्वेश्चन वन पे हम देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन वन में तीन पार्ट ए बी सी करके हैं। ए देख लेते हैं, name at least ten operations that can be performed on a lathe machine, यानी लेथ मशीन या खराद पर जो ऑपरेशंस यानी कि संक्रियाएं की जाती हैं उनमें किसी दस ऑपरेशंस के नाम लिखने हैं, तो चित्र सहित उनको संक्षेप में आप समझा सकते हैं। बी है how will you make the taper on a lathe machine, थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक इसमें प्रश्न में की गई है, उसमें आप परेशान मत होइए। कह रहे हैं लेथ मशीन में टेपर आप किस तरह से, यानी टेपर मतलब चूड़ियां किस तरह से बना सकते हैं, उसको आपको समझाना है। और सी है describe briefly the capstan lathe, जो कैप्स्टन लेथ होती है उसको आपको डिस्क्राइब करना है, यानी समझाना है, तो उसको समझाने के लिए आप चित्र बनाइए उसका और उसके समझा दीजिए, एक्सप्लेन कर दीजिए कि कैप्स्टन लेथ क्या होती है। तो ये पहला प्रश्न हो गया। दूसरे प्रश्न पर आ जाते हैं, name at least ten milling machine accessories and attachments. जो मिलिंग मशीन होती है उनके किसी दस आपको एसेसरीज और जो अटैचमेंट्स उसमें इस्तेमाल किए जाते हैं उनके नाम लिखना है। इसमें खाली नाम लिखने को कह रहा है, तो आप नाम लिखने के साथ साथ अगर थोड़ा चित्र भी बना देंगे और उसमें उन पार्ट्स को और एसेसरीज को दिखा देंगे, अटैचमेंट्स को, तो अच्छा आपको इम्पैक्ट पड़ेगा, आपको नंबर अच्छे मिलेंगे। बी है आपका describe any one type of milling machine, किसी एक प्रकार की मिलिंग मशीन को आपको समझाना है, चाहे आप हॉरिजॉन्टल क्षैतिज मिलिंग मशीन बता दीजिए, चाहे ऊर्ध्वाधर मिलिंग मशीन, चाहे आप यूनिवर्सल टाइप मिलिंग मशीन, जो आपको अच्छे से आती हो आप उसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। सी है what is simple indexing, indexing क्या होती है, वाई इज इट डन, ये क्या क्यों की जाती है, और can we make threads on a milling machine. फिर तीसरा इसी में पूछ रहा है कि मिलिंग मशीन में क्या हम थ्रेड्स यानी कि चूड़ियां या चूड़ीदार जोड़ बना सकते हैं। तो ये चूड़ियां बनाने के लिए, थ्रेड्स बनाने के लिए पूछ रहा है कि मिलिंग मशीन पे बना सकते हैं या नहीं बना सकते हैं, तो ये आपको इसमें एक्सप्लेन कर देना है। तो ये आपको मिलिंग से संबंधित ये पूरा प्रश्न आपसे पूछ लिया है, थोड़ा दो तीन तीन पार्ट्स इसमें जोड़ दिए हैं, तो अच्छे से इनका अगर आपको पता होगा, और इंडेक्सिंग तो वैसे भी बहुत महत्वपूर्ण होती है, आपको पता ही होगा, इसको चित्र बना करके बढ़िया से समझा दीजिए, क्यों की जाती है इसको भी आप बता दीजिए। उसके बाद बच्चों बात कर लेते हैं, तीसरे प्रश्न की तरफ आते हैं।
तो तीसरा प्रश्न आपका पहला न्यूमेरिकल देखिए दे दिया है ए नंबर पे कि एक 10 millimetre drilled hole in a casting of 10 mm thickness is to be brought in alignment by boring. तो calculate the time taken in boring operation assuming cutting speed of 30 minute, thirty metre per minute and feed zero point three zero point one three millimetre per revolution. तो ये सारा डेटा आपको दिया है, कटिंग स्पीड दी है आपको, फीड दिया है, तो एक सिंपल सा सूत्र होता है, उसमें सीधे मान रख करके आप ये जो टाइम है वो कैलकुलेट कर सकते हैं। आपको पढ़ा होगा आपने तो अच्छा है, कर लेंगे तो पूरे फुल मार्क्स आपको इसमें मिलेंगे। दूसरा है give the description of any one type of drilling machine. किसी एक प्रकार की ड्रिलिंग मशीन बच्चों आपको पता है कई प्रकार की होती है, तो जो आसान हो बेंच टाइप ड्रिलिंग मशीन ही सिंपल होती है, उसी को आप बना दीजिए। कोई और ड्रिलिंग मशीन आपको आती है अच्छे से तो चित्र बना करके पूरे उसके पार्ट्स, उसका सिद्धांत सब कुछ आपको विस्तार पूर्वक समझा देना है। सी है discuss the difference between drilling and boring. तो कितना इजी पूछ लिया, ड्रिलिंग और बोरिंग में आपको अंतर बताना है। और can you do boring on a drilling machine, why और why not. पूछ रहा है ड्रिलिंग मशीन पर क्या आप बोरिंग कर सकते हैं, क्यों, और नहीं कर सकते तो क्यों नहीं, तो क्यों और क्यों नहीं, दोनों का आपको जवाब देना है। चौथा है आपको बच्चों, चौथे में ए आ जाइए आप, discuss the principle of boring, boring के सिद्धांत को समझाइए। बिल्कुल सिंपल सा प्रश्न पूछ लिया है, पांच नंबर का है, लेकिन अच्छे से चित्र बना करके आपको समझाना पड़ेगा। बी है describe a jig boring machine, जो जिग बोरिंग मशीन होती है उसको चित्र बना करके समझाना पड़ेगा, एक्सप्लेन करना पड़ेगा। सी है आपका describe the quick return mechanism of a shaper, shaper में जो क्विक रिटर्न मैकेनिज्म यूज होता है उसको आपको समझाना है। ये क्विक रिटर्न मैकेनिज्म जो आपका है वो थ्योरी ऑफ मशीन में भी होता है, तो यदि उसमें भी आपने पढ़ा है तो भी आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं, और ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, पढ़ाया जरूर जाता है। अगला पांचवा है बच्चों A describe laser beam machining, LBM जिसको कहते हैं। तो लेजर बीम मशीनिंग क्या होती है, इसको आपको, ये मॉडर्न मशीनिंग प्रोसेस है, इसको आपको समझा देना है, आपने जरूर पढ़ा होगा। बी है describe centreless grinding with a neat sketch. Centreless grinding हमेशा से पूछा जाता रहा है तो इंपॉर्टेंट टॉपिक है। नीट स्केच यानी एक साफ स्वच्छ चित्र बना करके सेंटरलेस ग्राइंडिंग को आपको समझा देना है। सी है आपको इसमें write a short note on any one of the following, दो टॉपिक दे दिए हैं, उसमें से कह रहे हैं किसी एक पर आप शॉर्ट नोट लिखिए। ब्रोचिंग ऑपरेशन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पता ही होगा, और चाहे प्रिंसिपल ऑफ लोकेशन, ये प्रिंसिपल ऑफ लोकेशन भी आप कर सकते हैं। अगर आपको ब्रोचिंग के बारे में पता है, ब्रोचिंग ऑपरेशन को, तो उसका चित्र बनाकर ब्रोचिंग ऑपरेशन को समझा दीजिए। तो इस प्रकार से बच्चों पांच प्रश्न आपके हो गए अंग्रेजी में। हिंदी अनुवाद है, फिर उसके बाद आपको पता है तो हिंदी अनुवाद भी देख लेते हैं, उसमें कई सारे टॉपिक्स ऐसे मिलते हैं अंग्रेजी शब्दों को same as it is Hindi में लिखे रहते हैं। तो मैं हमेशा जरूर कहता हूं कि बच्चों जब भी पढ़ाई करिए तो हिंदी और इंग्लिश दोनों शब्दों को अच्छे से पढ़िए। हिंदी में आपने पढ़ा है तो उसको जरूर जानिए कि इंग्लिश में क्या कहते हैं। तो पहला बच्चों का है खराद मशीन पर की जाने वाली न्यूनतम दस क्रियाओं के नाम लिखिए। और खा है खराद मशीन पर आप टेपर किस प्रकार बनाएंगे।
और कैप्स्टन खराद का संक्षिप्त विवरण लिखिए। सिंपल तरीके के प्रश्न हैं। दूसरे में कहा है आपका मिलिंग मशीन के लिए न्यूनतम 10 एसेसरीज और अटैचमेंट लिखिए। अब देखिए बच्चों, एसेसरीज कुछ और हिंदी में पढ़ रखा होगा तो देखिए अंग्रेजी को सेम हिंदी में लिख दिया, कोई उसका अनुवाद नहीं किया, अटैचमेंट को अटैचमेंट लिख दिया। इसलिए बच्चों कहता हूं कि हिंदी अंग्रेजी दोनों में आपको पढ़ना पड़ेगा और मैं तो कहता हूं फोकस जो आप करिए वो अंग्रेजी में जरूर करिए, भले ही थोड़ी बहुत हेल्प स्टार्टिंग में लीजिए हिंदी की, लेकिन इंग्लिश पेपर को ही देख करके उसके उत्तर दीजिए, उसको समझने की, पढ़ने की, प्रश्न जब पढ़ लेंगे समझ लेंगे तो उत्तर देने में भी आपको आसानी होगी। खा है आपका किसी एक प्रकार की मिलिंग मशीन का वर्णन करिए, बता ही चुका हूँ तीन मिलिंग मशीन होती हैं, तीन में से जो अच्छी लगे वो आप कर दीजिए। साधारण इंडेक्सिंग क्या है, इसे क्यों किया जाता है, क्या मिलिंग मशीन में चूड़ियाँ बनाई जा सकती हैं, सिंपल वही चीज़ जो मैंने अभी बताई थी। तीसरा आपका वही न्यूमेरिकल है जो मैंने अभी बताया था, उसमें सिंपल न्यूमेरिकल एक फार्मूला होता है, उसमें सारी चीज़ों के मान रख करके आप निकाल सकते हैं। खा है किसी एक प्रकार की ड्रिलिंग मशीन का विवरण लिखिए, पूरा विवरण का मतलब चित्र बना करके समझा दीजिए। ड्रिलिंग मशीन कई प्रकार की होती हैं, आपको पता है, जो सबसे सिंपल लगती है उसको बना दीजिए। ड्रिलिंग तथा बोरिंग में अंतर पर चर्चा करिए, क्या ड्रिलिंग मशीन पर बोरिंग कर सकते हैं, क्यों अथवा क्यों नहीं, इसका कारण बताइए। तो ये पूरा प्रश्न है आपका तीसरा का गा। चौथा प्रश्न में कहा है आपका बोरिंग के सिद्धांत पर चर्चा करिए। खा है एक जिग बोरिंग मशीन का वर्णन करिए, चित्र बना करके जरूर समझा देना है। और गा है एक सेपर के लिए द्रुत वापसी यंत्रावली यानी क्विक रिटर्न मैकेनिज्म का आपको वर्णन कर देना है। पांचवा है बच्चों आपका का है इसमें लेजर पुंज machining L B M laser beam machining का वर्णन करना है। खा है आपका स्वच्छ चित्र द्वारा केंद्र रहित अपघर्षण का वर्णन करना है, यानी सेंटर लेस ग्राइंडिंग का आपको वर्णन करना है। और गा है निम्नलिखित में से किसी एक पर टिप्पणी लिख देना, चाहे ब्रोचन जो प्रोसेस होती है उस पर लिख दीजिए, चाहे लोकेशन का सिद्धांत आप लिख दीजिए, दोनों में से जो एक अच्छे से आता हो वो लिख दीजिए। आते वैसे आपको दोनों होंगे क्योंकि दोनों इंपॉर्टेंट है। तो ये था बच्चों आपका ये महत्वपूर्ण प्रश्न पत्र आपका Production Technology का या उत्पादन प्रौद्योगिकी का। तो उम्मीद करता हूं कि आपने प्रश्न पत्र के हिसाब से आप अपनी पढ़ाई जारी रखेंगे और पूरा जो सिलेबस है उसको कवर करेंगे, एक एक टॉपिक कवर करेंगे, क्योंकि ये जो सब्जेक्ट है ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है आगे की, आगे भी तैयारी करने के पर्पज से भी। तो ये था बच्चों आज के लिए महत्वपूर्ण वीडियो। अब नेक्स्ट टाइम फिर आपको इसी तरह के उपयोगी वीडियो के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए thank you very much. आप सभी का दिन शुभ हो।